न्यू दुर्गा ज्वेलर्स सिरसा। खारिया वाले प्रभुजी सोनी व पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त मशहूर hallmark jewellery showroom. New Durga jewellers Parshuram Chowk Sirsa. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ आठ एक तीन नौ तीन दो शून्य शून्य एक या नौ चार छः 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 नौ सात दो एक सात।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि नगर निकाय के चुनाव चल रहे हैं और इस वक्त हम ऐलनाबाद में हैं। हमारे साथ इस वक्त कांग्रेस समर्थित चेयरमैन के उम्मीदवार हैं रामसिंह सोलंकी। हम उनसे चर्चा करते हैं क्योंकि 19 जून को वोटिंग होगी और 22 जून को नतीजे आएंगे। कल चुनाव प्रचार है वो बंद हो जाएगा। राम सिंह, कैसे चल रहा है चुनाव प्रचार आपका?
बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है सर।
जी, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे, ऐलनाबाद में जो चुनाव है किन मुद्दों को लेकर के लड़ा जा रहा है, क्या बड़े मुद्दे हैं, क्या कहेंगे?
मुद्दे देखिए प्रमोद जी, मुद्दे तो पहले बहुत बार बता चुके हैं, ठीक है जी।
जी।
अब मुद्दा ये है मेरे हिसाब से जो डेवलपमेंट के मुद्दे हैं, दो दो मुद्दे हैं, एक एक था निजी डेवलपमेंट और एक है शहरी डेवलपमेंट।
जी। जी।
निजी डेवलपमेंट में जो भी यानी कि सरकार की स्कीमें आती हैं जो निजी लोगों के लिए आती है, उन, उन स्कीमों को लोगों तक पहुंचाना, ठीक है।
जी। जी।
निजी में जिनके स्पेशली जो प्रॉपर्टी आईडी जो बनी है वो गलत बनी है, वो भी एक निजी यानी कि डेवलपमेंट है, उसको ठीक करना, ठीक है।
जी। हम्म।
लोगों के डॉक्यूमेंट्स है उनको ठीक करना, ये निजी डेवलपमेंट में आता है।
हम्म।
उसके बाद में शहरी डेवलपमेंट है।
हम्म।
शहरी शहरी डेवलपमेंट में जिस प्रकार से <clears throat> समस्याएं हैं, जैसे जल भराव की है, ठीक है, देन पार्किंग की है, पार्किंग के बाद में टॉयलेट्स की है, ठीक है जी, और एजुकेशन की है, देन उसके बाद में नशा की है।
जी। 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 हम्म।
इन सब के यानी कि हमने इसके एक जो एक क्राइटेरिया बनाया हुआ अभी किस प्रकार से इन सबको काम कर, ये सब काम करने के लिए एक हम प्रोग्राम लेके चल रहे हैं।
जी। आ, तो क्या कह रहे हैं लोग, क्या कह रहे हैं वार्डों में आप अलग अलग जा रहे हैं, क्योंकि उम्मीदवार आप भी उम्मीदवार हैं, बीजेपी भी अपना उम्मीदवार है उन्होंने उतारा हुआ है, इनेलो भी चुनाव लड़ रही है, आम आदमी पार्टी भी लड़ रही है, अपने आप को उनसे कहाँ मजबूत मानते हैं?
उनसे मजबूत का मैं इसका यानी कि कम्पीट नहीं करता हूँ जी, मैं अपने आप से ही करता हूँ भी मैं जितनी भी यानी कि सरकार की जो लाभ की जो स्कीमें हैं या सरकार जो डेवलपमेंट के लिए जो पैसा ग्रांट देती है, कि किस प्रकार से मैं वो ग्रांट या लगा सकता हूँ, किस प्रकार से लोगों की हेल्प कर सकता हूँ, वो मेरा मेन मुद्दा है जी।
जी। जी। हम्म। जी। तो आप लंबे समय से चूँकि पहले एयरफोर्स में रहे, उसके बाद ग्राम सचिव रहे, ग्राम सचिव की एक जिम्मेदारी होती है गांव में जो है सरकार की जो योजनाएं हैं उनको अमली जामा पहनाना, और उसके बाद आपने ये केंद्र भी चलाया जिसमें लोगों की समस्याएं हैं उनसे जुड़े।
लोग आज किन समस्याओं को लेकर के ज़्यादा परेशान हैं, खास करके छोटी छोटी जो मूलभूत सुविधाओं को लेकर के उनको परेशान होना पड़ रहा है?
ज़्यादा परेशानी जी, एक तो फैमिली आईडी की बहुत बड़ी परेशानी है, क्योंकि मेन रीज़न ये है कि जो फैमिली आईडी है उसको सरकार ने बेस बना दिया है। जितनी भी सारी स्कीमें हैं वो सारी फैमिली आईडी के थ्रू हैं, और फैमिली आईडी को बनाते से इतना सरकार ने सरकार ने लो या किसी ने लो उसको इतना सीरियस नहीं, नहीं लेगा, एक कैजुअली तौर पर यानी कि उसको बना दिया गया, जिसमें बहुत से मिस्टेक्स हैं, इनकम की मिस्टेक्स हैं, नाम की मिस्टेक्स हैं, रिलेशन की जो दिए गए हैं वो यानी कि मिस्टेक्स हैं। तो इन मिस्टेक्सों से वो बहुत परेशान है। उसी फैमिली आईडी किसी की पेंशन चल रही थी वो रुक गई हैं, किसी विधवा की पेंशनें रुक गई हैं, या जो स्कीमें हैं वो नहीं दे पा रहे हैं। तो ये सबसे बड़ी समस्या आती है मेरे जनसेवा केंद्र में लोग आते हैं और इसी को ठीक करने के लिए हमें यानी कि काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, क्योंकि जब इसको करेक्शन में डालते हैं तो करेक्शन में डालने के लिए फिर वो यानी कि एक प्रोसेस में जाती है, उसके पास में प्रोसेस में जाने के बाद फिर वो जो एक टीम बनाई हुई है, टीम लीडर हैं, वार्ड वाइज बना रखी हैं, दो दो सिविल के दे रखे हैं, उनके पास हो जाती हैं, उन लोगों के पास टाइम है या नहीं है, तो वो बहुत का टाइम लगता है उसको करने में। तो ये काफ़ी बड़ा प्रोसेस है।
तो बीजेपी ये कह रही है कि जो ट्रिपल इंजन की सरकार बनाइए, जो कि केंद्र में सरकार है, राज्य में उनकी सरकार है, यहाँ पे नगर पालिका में अगर देखा जाए तो क्योंकि नगर पालिका पिछले भी भारतीय जनता पार्टी की भी रही जब भी केंद्र में सरकार थी और राज्य में सरकार थी, तो ट्रिपल इंजन दोबारा रिपीट करने की बात करें ये कह सकते हैं। तो क्या आपको लगता है कि यहाँ पे नगर पालिका में उस तरह के काम हुए जिसको रिपीट रिपीटेशन करने की बात की जा रही है, लोग क्या कह रहे हैं इसको लेकर के?
नहीं जी, अगर मान लो ऐसा कुछ काम होता, इतना डेवलपमेंट हुआ होता, ठीक है, इसने हुआ होता तो आज मेरे जनसेवा केंद्र में इतना काम नहीं होता, सारे नगर पालिका में हो गए होते। आज हर कहीं जाते हैं तो लोग मेरे मेरे को नहीं, लोग जनसेवा केंद्र के नाम से मेरे को जानते हैं। तो अगर इतना काम हुआ तो लोग जनसेवा केंद्र के को नहीं जानते होते, मेरे को इतनी फेम नहीं मिली होती। आज जो मेरे को जाते हैं सब लोग जाते हैं, ये ऐलनाबाद में अगर कोई काम करा सकता तो राम सिंह करवा सकता। तो ये जो क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन किस वजह से आ रहा है? इसी वजह से आ रहा है कि क्योंकि इतने काम नहीं हुए।
क्योंकि आप टेक्निकली रहे हैं, आपको पता है, आपका लंबा एक्सपीरियंस रहा है कि, कि कौन सा काम है वो किस प्रस्ताव पे होगा या जो क्या काम है वो किस विभाग में होगा, तमाम जानकारी आप रखते हैं क्योंकि सरकारी आप सेवा कर चुके हैं। इसके साथ साथ एक सवाल हमारा ये भी है कि जो यहाँ पे आप बता रहे हैं कि ये ये काम आप कर सकते हैं, तो क्या आपके कंपैरिजन में दूसरे कोई लोग हैं वो भी इस तरह के कर सकते हैं या वो भी ये मादा रखते हैं, क्या कहना है?
देखिए प्रमोद जी, दूसरों के बारे में तो कैसे बोल सकते हैं जब तक वो कोई काम नहीं करेगा। जितने भी कैंडिडेट हैं उन्होंने कोई काम मतलब ऐसा किया तो कैसे अब असेस कर सकते हैं भी काम कर सकता है नहीं कर सकता। मैं उसके बारे में नहीं बोलना चाहता हूँ।
आप जो काम के प्रोसेस की बात करोगे, दस साल जो मैंने काम किया पंचायतों में, पंचायतों का काम और नगर पालिका का काम लगभग एक ही प्रोसेस में है, ठीक है। मान लो किसी प्रकार से प्रस्ताव पास करना, उस प्रस्ताव पास करके सरकार के पास भेजना है, शहर की जो समस्याएँ हैं जो भी हैं सारी डेवलपमेंट के वर्क भेजना है, वो मेरे को प्रोसेस पता है। तो मेरे लिए बहुत ही आसान काम रहेगा सरकार के पास में अपना ऐलनाबाद की समस्याओं को भेज के उसको हल कराने का।
काफ़ी लोग फेसबुक पे लिख रहे हैं कि ऐलनाबाद को लेकर के रबड़ मोर ना चुने, काम करने वाले व्यक्ति को चुने। इस इस बात के क्या मायने हैं?
देखिए, इस मायने बहुत बड़े हैं।
जी।
भी एक सिंपल सा एग्जांपल, अगर कोई गाड़ी चलाना नहीं चाहता है और वो गाड़ी चलाएगा तो क्या गाड़ी चला सकता वो?
जी।
कहीं एक्सीडेंट करेगा और ज़्यादा करेगा तो कोई ड्राइवर लेके चलाएगा या किसी और को लेके चलाएगा, जब वो, वो मेरा कहने का मतलब कंट्रोल उसके पास में नहीं होगा। जो ये रबर स्टैम्प तो मैं नहीं बोलता, लेकिन ये है कि ऐसा आदमी ज़रूर हो कि जो काम जानता हो, जो गाड़ी को चला सकता हो, ऐसे आदमी को मैं कहता हूँ लोगों से है भी चुने।
तो जो उपचुनाव में जिस तरह का वोट बैंक कांग्रेस को मिला, भारतीय जनता पार्टी को मिला या इनेलो को मिला, आपको क्या लगता है कि उस तरह का रिपीटिशन हो पाएगा? क्योंकि जो नगर निकाय चुनाव है या जो एल जो उपचुनाव हुआ उसमें आप कितना अंतर मानते हैं स्थानीय मुद्दों को लेकर के और राज्य सरकार के मुद्दों को लेकर?
देखिए जी प्रमोद जी के जो निकाय चुनाव है और विधानसभा चुनाव है और एक जो संसद के चुनाव है, इन तीनों में डिफरेंस है। ऊपर के दो में कम डिफरेंस है, लेकिन ये क्लियरली यानी डिपेंड करता है, निकाय चुनाव है क्लियर डिपेंड करता है भाईचारा का इलेक्शन है। और यहाँ पे जो पब्लिक है, जो हमारी जनता है, वो ऐसा आदमी चाहती है कि जो ऐलनाबाद का काम कर सके। इससे यानी कि मेरे विचार से जो विधानसभा में थे वो ऐसा कुछ भी नहीं कि उसको रिपीटेशन होगा या वो, क्योंकि इसमें यानी कि लोग ये नहीं देखते हैं पार्टी पार्टी क्योंकि ये जो इलेक्शन है ये लोग हमारी पार्टियां हैं ज़्यादातर इस पर इलेक्शन पे लड़ नहीं नहीं रही हैं। जिस प्रकार से मान लो चेयरमैन का तो इन्होंने लड़ लिया है एक निशान सिंबल पे, लेकिन जो मेंबर्स का तो नहीं लड़ा ना। तो इसका मतलब ये कहने का है कि ये जो चुनाव है ये पार्टी बेस नहीं है, ये सारे के सारे यानी कि भाईचारे के बेस पे है।
तो अंतिम सवाल मेरा, पिछले दिनों इनेलो के एक बड़े नेता ने, जो आपके मंडी के प्रधान भी हैं जयसिंह गोरा, उन्होंने आरोप लगाया कि गोविंद कांडा ने उपचुनाव में चार चार हज़ार रुपये बांटे उपचुनाव में वोट लेने के लिए, और उसी तरह से जो इनेलो है उसका वोट बैंक कम हुआ। क्या आपको लगता है कि अब भी इस ऐलनाबाद की आरक्षित सीट पे कोई पैसों का खेल होने जा रहा है या सरकार इस तरह का प्रयास कर सकती है? आ, क्या कहेंगे? क्या, क्या लगता है?
प्रमोद जी, मेरा एक नेचर है कि मैं कभी भी यानी कि एक्सपेक्टेशन पे नहीं चलता हूँ। अगर मेरे पास कोई प्रूफ है तो मैं बोलता हूँ ये गलत हुआ, जब मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है तो इसे बोलने का मेरे को मेरा मेरा सिद्धांत है, मैं नहीं बोलता हूँ। हाँ, लोग बोल रहे हैं, सुना है, होता है, ऐसा हुआ है, ठीक है, भी पैसा बांटा गया, ये क्या हो सकता हो, लेकिन मेरे को मैं मैं इस चीज़ को नहीं मानता हूँ इस इलेक्शन में यानी कि कहीं अफेक्ट करेगा।
तो क्या इस तरह की कोई आ, होता है या प्रयास किया जाता है तो क्या आप इलेक्शन कमीशन तक जाएंगे या इस तरह की जो आ, जो उनकी शिकायत वगैरह जो करने की जो करेंगे कि जिस तरह से पैसे का खेल हो रहा है या कुछ इस तरह के कुछ चीज़ें?
देखिए प्रमोद जी, मैं कानून को मानने वाला इंसान हूँ। अगर मेरे को कहीं गलत लगेगा, मैं not only दूसरे लोग अगर मैं भी गलत करता हूँ तो मैं भी इस चीज़ को यानी कि अपने आप को एक्सेप्ट करता हूँ, मैं गलत करता हूँ, दूसरा करेगा तो हंड्रेड परसेंट हम जाएंगे, गलत नहीं करने दूंगा, मैं गलत करने के लिए रोकूंगा, हंड्रेड परसेंट रोकूंगा। जितना मेरे से प्रयास हुआ मैं जाऊंगा कोर्ट में, क्या कहीं भी जाना पड़े, इलेक्शन कमीशन में जाके जितने जो भी शिकायतें होंगी हम मौके पर शिकायतें करेंगे, हंड्रेड परसेंट करूँगा, कोई ये इसमें कोई वो नहीं होगा। मैं चाहता हूँ कि फेयर इलेक्शन हो, चाहे उस फेयर इलेक्शन में कोई जीते, चाहे मैं हारूँ, मेरे को मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा अगर मैं फेयर इलेक्शन में। और ये जो गलत काम की इलेक्शन है इसको मैं कभी एक्सेप्ट नहीं करता हूँ। और मैं जनता से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ऐसे इलेक्शनों को जो इस प्रकार जो इलेक्शन है उनको अवॉइड करें, उनको धुतकारें, ठीक है, ताकि एक सही आदमी यानी कि आपने सुन के आ सके। और आपको भी जो एक मैं ये बोलता हूँ, जो आदमी इस तरह के मान लो गलत तरीके से वोट डालता है उसकी आत्मा पाँच साल तक उसको कोसती है, अभी मैंने गलत काम किया हुआ। तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप ऐसा मत करें कि जो आपकी आत्मा को यानी कि पाँच साल तक आपको करते हुए मैंने गलत काम किया हुआ। एक फेयर दें, एक फेयर इलेक्शन करें और फिर वोट डाल के आएँ।
जी, तो कांग्रेस पूरी तरह से एकजुट है ऐलनाबाद में, क्या लग रहा है?
बिल्कुल एकजुट है जी, ऐसी कोई बात नहीं है। सिरसा से हमारे रोड शो है, उसमें सिरसा से भी हमारे सभी सीनियर कांग्रेसी आ रहे हैं, सब एकजुट है, बिल्कुल एकजुट है, कोई ऐसा कोई मतलब नहीं।
पूरी तरह से चुनाव को लेकर के आप किस तरह से चुन नतीजों को लेकर के आश्वस्त हैं कि जीत तय आपकी?
बिल्कुल आश्वस्त हूँ जी, लोगों से जो जो मेरे को प्यार मिल रहा है, जो प्यार मिल रहा है उससे सिर्फ जीत का प्यार मिल रहा है मेरे को सर।
जी।
मैं आश्वस्त हूँ, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हूँ।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ रामसिंह सोलंकी। लगातार हमारे साथ बने रहिए क्योंकि नगर निकाय के चुनाव हैं और 19 जून को वोट डाले जाएंगे, 22 जून को नतीजे आएंगे। और हमारी भी आप सबसे अपील है कि आप भी स्वतंत्र तरीके से मतदान करें। जो लोग पैसे बांटते हैं या इस तरह का लोभ लालच देते हैं उस प्रलोभन में ना आए, क्योंकि अगर आप प्रलोभन में आएंगे तो फिर आप विकास की उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि पूरे पाँच साल आप नगर पालिका, क्योंकि शहर की सरकार होती है, छोटी सरकार होती है, और उसमें अगर आपके काम नहीं होंगे और अगर आपने अपना वोट बेच दिया तो आप कहीं ना कहीं अपने आप को भी माफ़ नहीं कर सकेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक जानकारी पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया।